मैं Hena Prasun बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सबों का अपने चैनल Hena Prasun astrology में। आइए ज्योतिष के एक नए कार्यक्रम में चर्चा की जाए शनि ग्रह की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लगभग पाँच महीने तक वक्री यानी रेट्रोग्रेड रहने के बाद शनिदेव 11 अक्टूबर को लगभग 141 दिन के बाद डायरेक्ट मोशन में आएँगे। वो यहाँ ज्योतिष जगत में शनि ग्रह का खासा महत्व है क्योंकि इन्हें एक प्लैनेट ऑफ कर्मा माना जाता है और जब ये पीछे की ओर चलते हैं, जब ये बैकवर्ड चलते हैं, रेट्रोग्रेड रहते हैं, तो ये माना जाता है कि ये हमारे कार्मिक रीबैलेंसिंग का टाइम है। यहाँ पे जो हमने पास्ट में कुछ हमारी लेन देन रह गई थी उसको बैलेंस करने का ये समय होता है। एक जो बहुत ज़रूरी जानकारी मैं देना चाहूँगी कि जिसके भी जिनकी भी जन्म की कुंडली में शनि वक्री हैं तो उन्हें शनि के वक्रत्व अवस्था में कुछ लाभ देखने को मिल सकता है। और जिनकी कुंडली में, जिनके जन्म की कुंडली में शनि मार्गी होते हैं, उनके जीवन में शनि के मार्गी होते ही बहुत सारे अच्छे परिणाम मिलने लगते हैं। अब आप अपनी कुंडली में देखिएगा कि शनि आपके किन किन भावों के स्वामी हैं और वो कहाँ पे आपकी कुंडली में अवस्थित हैं। उन सभी भावों से संबंधित आपको लाभ मिलने शुरू हो जाएंगे, प्रोवाइडेड आपके शनि जो हैं वो मित्र राशि में हैं, स्व राशि में हैं या अपनी उच्च राशि में हैं। अगर वो नीच के हैं या अपनी शत्रु राशि में हैं या या उन्हें दिशा बल नहीं प्राप्त है या उन्हें डिग्रीकली वीक हैं, तो उसके लिए आप पर्सनल कंसल्टेशन ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखने वाली ये भी बात है कि 18 अक्टूबर से गुरु बृहस्पति भी डायरेक्ट हो जाएंगे। ये दोनों ग्रह बहुत स्लो मूविंग प्लैनेट्स हैं और ये दोनों मार्गी हो जाएंगे अक्टूबर महीने में ही, और ये दोनों एक साथ ही रेट्रोग्रेड हुए थे लगभग कुछ दिनों के अंतराल में ही। और जब 18 तारीख से गुरु बृहस्पति भी मार्गी हो जाएंगे तो हम सभी लोगों में एक उत्साह का संचार जरूर देखने को मिलेगा। एक आप ओवरऑल आप देखेंगे कि चाहे आप किसी भी राशि के हों, किसी भी लग्न के हों, एक जनरल थोड़ी सी आप में जीवन में जोश और उत्साह की अधिकता पाई जाएगी। आपको सब कुछ अच्छा लगने लगेगा, एक आप फ्रेशनेस फील करेंगे। तो इस तरह की स्थिति बन रही है। तो मैं आने वाले दिनों के लिए बहुत बहुत एंथुजियास्टिक हूँ कि सभी हम सभी 12 ज़ोडिएक साइन वालों के लिए ये एक बहुत ही अच्छे समय की शुरुआत हो रही है।
अब बात करूं कर्क राशि वाले जातक और जातिकाओं के लिए, तो शनि की ये मार्गी अवस्था उनके लिए क्या खुशखबरी लेकर आई है, तो आइए एक नज़र दौड़ाई जाए।
तो कैंसर नेटिव्स के लिए सैटर्न उनके सेवेंथ हाउस में डायरेक्ट हो रहे हैं। देखिए, सेवेंथ हाउस में सैटर्न को डायरेक्शनल स्ट्रेंथ मिलता है। सेवेंथ हाउस में आकर सैटर्न दिग्बली हो जाते हैं और यहाँ से सैटर्न आपके लग्न को देख रहे हैं, तो आप में थोड़ा सा वैराग्य, थोड़ा सा जीवन के प्रति एक बहुत दार्शनिक रवैया आ सकता है। आप अपने चीज़ों को अस्त व्यस्त रख सकते हैं, बहुत आप ग्रूम्ड अप रहना आपको नहीं पसंद आ सकता है। आप थोड़े से दार्शनिक हो सकते हैं, फिलोसॉफिकल हो सकते हैं। आप अपने लव्ड वंस के लिए जो आपके बहुत नाते रिश्तेदार हैं उनके लिए आप थोड़े से कोल्ड हो सकते हैं, रिश्तों में ठंडापन ला सकते हैं। तो इस तरह से मैं देख रही हूँ कि कर्क राशि वाले लोगों के लिए स्थिति रिश्तों को लेकर थोड़ी सी सजगता से भरी हुई है। आप देखिए यहाँ पे आप अगर, लेकिन एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आप अगर अपने लाइफ पार्टनर को, अपने जीवन साथी को ढूंढ रहे थे, तो ये जो 11 अक्टूबर से 26 अप्रैल 2022 तक का समय है, वहाँ पे आपको बड़ी सफलता मिल सकती है। आप जो भी अभी आप पिछले अतीत में आपने बहुत सारे चुनौतियों का सामना किया, आपने बहुत सारी अनसर्टेनिटीज़ देखी, अपने परफेक्ट पार्टनर को आप खोज नहीं पा रहे थे, तो लेकिन अब वो इंतज़ार की घड़ी ख़त्म हुई और यहाँ पर मैं आपको देख रही हूँ कि आप एक बहुत स्टेबल रिलेशनशिप की तरफ अग्रसर हो रहे हैं। अगर आप ऑलरेडी शादीशुदा हैं तो आप ससुराल पक्ष से आपकी थोड़ी सी झड़प हो सकती है, वाद विवाद हो सकता है, तो इसके लिए आप थोड़ा सा सजग रहिएगा। और प्रोफेशनल फ्रंट की बात करूं, मैं आपके व्यावसायिक जीवन की बात करूं, तो आप देखिए कि आपके काम में थोड़ी सी जो रुकावट बनी हुई थी, आप पार्टनरशिप में आप क्लिक नहीं कर पा रहे थे अपने बिजनेस पार्टनर्स से, तो वहाँ पर आपको सफलता मिलने की पूरी संभावना है और आपका बिजनेस जो है भले ही धीमी रफ्तार से लेकिन आगे बढ़ता हुआ सा दिख रहा है। और आपको अपने बिजनेस पार्टनर्स और कॉलीग्स के साथ आप किसी भी तरह की बहसबाजी में मत पड़िए, कॉन्फ्लिक्ट्स में मत पड़िए, आपको यही सलाह दी जाती है। और अगर आप लेथार्जी फील कर रहे हैं, आलस्य का अनुभव कर रहे हैं, तो उससे आप बाहर निकलिए। इससे शनि की जो बुरी छाया होती है, अगर आप आलस्य को अपनाते हैं तो उससे शनि का जो वो बैड एस्पेक्ट है वो प्रबल हो जाता है, तो उससे आप बचिए। शनि की सभी अच्छाइयों को ग्रहण कीजिए, उनका आशीर्वाद लीजिए, पर उनके जो बैड इफ़ेक्ट्स हैं उनसे बचने के लिए आप सिर्फ अपने को समय का पाबंद रखिए, आलस्य से दूर रखिए। देखिए, आप अपने सबॉर्डिनेट्स और मैनेजमेंट के लिए एक इनएविटेबल एसेट बनते हुए दिख रहे हैं। और आप अपने प्रोजेक्ट्स को, अगर आपके हाथ में कुछ नए प्रोजेक्ट्स इस समय अंतराल के दौरान आते हैं तो वो आप उसे ज़रूर शुरू कीजिए और पूरा कीजिए। ये आपके जीवन में मील का पत्थर साबित होंगे और आपको आपके आगे की करियर की उड़ान में ये बहुत यूज़फुल होने वाले हैं। तो इस तरह से मैं देख रही हूँ कि कैंसेरियंस के लिए ये बहुत ही अच्छा समय है। एक जो वर्ड ऑफ कॉशन मैं दूंगी कि आप अपने माता जी के हेल्थ का ध्यान रखिएगा और मदर का हेल्थ थोड़ा सा मुझे नासाज होता हुआ दिख रहा है, तो, तो माता जी के आप स्वास्थ्य का पूरी तरह से ध्यान रखिए।